जिन्दकी के दस ऐसे सच जिसका साइंस के पास नहीं है कोई जवाब हमारे जीवन में कुछ ऐसी चीजे भोटी हैं जिन पर सब भरोसा करते हैं पर इन्हें एक्ष्पेन करना बहुत मिश्किल है आज हम आपको बता रहे हैं लाइफ से जुड़ी कुछ ऐसी बातें जिसके पीछे की पूरी सचाइस साइंस भी नहीं जानता या यूँ कहें कि यह चीजें क्यों होती हैं इसका जवाब किसी के पास क्यों नहीं है नीन आना हमारी जिन्दकी का सबसे महत्वन हिस्सा है नीन में हमें तरह तरह के सपने भी आते हैं लेकिन क्या आपने कभी सोचा है कि सपने क्यों आते हैं आपको बता दे कि सपनों को लेकर कई तरह की माननेता हैं हाला कि इसका सच क्या है कोई नहीं जानता सपने वास्तम में नील के दोरान दिमाग में होने वाली किव्याव का पर्मान है एक मत के अनुसार सोते समय व्यक्ति की जो मानसिक इस्थिती होती है उसी से समधित सपने उसे दिखाई देते हैं वहीं दूसरे मत के अनुसाज जो इच्छाएं हमारे जीवन में पूरी नहीं हो पाती हैं, उन्हें हम सपनों में पूरा होते देखते हैं, हमारे मन की दवी भावनाएं अकसर सपनों में सामने आती हैं धार्मिक मानेताव के अनुसा सपने हमारे जीवन में होने वाली गटनाओं के बारे में अच्छे या बुरे संके देते हैं इन तीनों बातों को साइन्टिस्ट सिद नहीं कर पाए हैं कि आखिर ऐसा हमारे दिमाग में क्या होता है जिससे हमें सपने नजर आते हैं साइंटिस्ट के मुताविक जब हम सोते हैं तो दिमाग कई तस्वीरे और कहानिया बनाता है जो कई बार बेमतलब होते हैं हाला कि इन बातों का इस टिक जवाब किसी के पास नहीं है हम दिन बर में कई बार उबासी लेते हैं ऐसा माना जाता है कि ठकावट या नींद पूरी पिंगरप्रिंस होते हैं अब इन उंग्डियों को दुनिया की पूरी जंशन कैसे मल्टिप्लाई कर ले जिए और सोचे कि इतने अर्वो खर्वो फिंगरप्रिंस क्यों मैच नहीं करते साइंस के पास भी इसका सटिक जवाब नहीं है हमने बच्पन में पढ़ा है कि धर् तो आकर्षन के खनीम बताएं पर यह कोई नहीं बता पाया कि तुछ आकर्षन क्या होता है ब्लैक हॉल इसका राज जानने में हम आज भी पेल हैं मौत के बाद हमारा क्या होता है यह साइंस की पौंच से परे है नीन हमें अपनी दिमाग की वज़े से आती है पर दिमाग म पास नहीं है यह थी आसे में उसकी रिपोर्ट कर दो कर दो कर दो